तो दोस्तों इंटरकॉन्टिनेंटल रेंज बैलिस्टिक मिसाइल किसी भी देश के मिलिट्री के ताकत का एक बहुत बड़ा पहचान होता है। इवन इसे मिलिट्री टेक्नोलॉजी में सबसे क्रिटिकल टेक्नोलॉजी में से भी एक का दर्जा मिला हुआ है, क्योंकि इंटरकॉन्टिनेंटल रेंज बैलिस्टिक मिसाइलों के डेवलपमेंट कोई आसान बात नहीं है। इवन दोस्तों, ये इतना कठिन अचीवमेंट है कि दुनिया में कुछ गिने चुने देश ही अब तक ऐसे मिसाइलों का डेवलपमेंट कर सका है। और आज के इस वीडियो में आप लोगों को दुनिया के सबसे ताकतवर और सबसे भारी भरकम इंटरकॉन्टिनेंटल रेंज बैलिस्टिक मिसाइल के बारे में बताऊँगा। तो दोस्तों, इसके विषय में डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों, रशिया के तरफ़ से हाल ही में दुनिया के सबसे ताकतवर intercontinental range ballistic missile Sarmat का डेवलपमेंट किया गया। इवन इन मिसाइलों में हाल ही में रशिया के द्वारा hypersonic वॉरहेड को भी जोड़ा गया है। और दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि ये जो मिसाइल है, ये करीब करीब 200 टन भारी भरकम है। और दोस्तों, इस मिसाइल के रेंज, रफ्तार, वॉरहेड और भारी भरकम होना ही अब अमेरिका के लिए एक बहुत बड़ा दुष्स्वप्न बन चुका है। तो दोस्तों R S twenty eight Sarmat असल में रशिया के द्वारा डेवलप किया हुआ एक liquid fuelled heavy intercontinental range ballistic missile है, जो बड़े आकार के विध्वंसक न्यूक्लियर वॉरहेड को कैरी कर सकता है। साल 2000 से ही रशिया के Chelyabinsk region में स्थित Markiev State Missile Center में साइंटिस्टों के द्वारा Sarmat जैसे मिसाइलों के डेवलपमेंट का काम शुरू किया गया था। दोस्तों, ये जो Sarmat नाम है, यह असल में छठी से चौथी ईसा पूर्व में मॉडर्न रशिया, Ukraine और Kazakhstan के क्षेत्र में बसने वाले खानाबदोश ट्राइब के नाम पे रखा गया है। दोस्तों, ये जो Sarmat missile है, ये अपने आप में ही एक भारी भरकम बॉम्ब के जैसा है, जो करीबन 2000 टन या उससे अधिक भारी है। और दोस्तों, इसका जो रफ्तार है, वो करीबन Mach 20.7 है। मतलब करीब करीब ध्वनि के गति से 21 गुना रफ्तार में ये मिसाइल एक जगह से दूसरे जगह जा सकता है। और रिपोर्टों के मुताबिक इसका रेंज करीबन 18,000 किलोमीटर है। दोस्तों, इस मिसाइल का जो रफ्तार है, वो इतना अधिक है कि इसे नॉर्मल एयर डिफेंस सिस्टमों के द्वारा डिटेक्ट कर पाना लगभग नामुमकिन है। बेसिकली hypersonic मिसाइलों को रोकने वाले एयर डिफेंस सिस्टम ही ऐसे मिसाइलों को इंटरसेप्ट करने में सक्षम होगा, लेकिन फिर भी सवाल ये है कि कितना हद तक ऐसे मिसाइलों को ऐसे इंटरसेप्टर हवा में रोक पाएगा। जबकि दूसरी तरफ़ इसका ह्यूज रेंज को देखा जाए तो ये इतना अधिक है कि ये रशिया के किसी भी एरिया से दागने पर किसी भी डायरेक्शन से अमेरिका के जैसे देशों के ऊपर हमला कर सकता है, चाहे वो Arctic के रूट हो या फिर अटलांटिक के रूट हो। और दोस्तों, यही अमेरिका के लिए अब सबसे बड़ा चिंता का विषय बना हुआ है। बेसिकली अब तक रशिया के मिसाइलों को रोकने के लिए अमेरिका के द्वारा अपने ओवर द हॉराइजन रैडर और मिसाइल डिफेंस सिस्टमों को Arctic और Alaska के नज़दीक ही तैनात किया जाता था, जबकि ये मिसाइल अटलांटिक के रूट का इस्तेमाल करते हुए भी अमेरिका के ऊपर हमलावर हो सकता है। ऐसे में अमेरिका के लिए अटलांटिक के क्षेत्र में इस मिसाइल को रोक पाना लगभग नामुमकिन होगा, क्योंकि ये क्षेत्र इतना बड़ा है कि इसके चप्पे चप्पे के ऊपर निगरानी रखना फ़िलहाल तो पॉसिबल नहीं है। जबकि दोस्तों, इसका रफ्तार या फिर इसका रेंज ही अमेरिका के लिए चिंता का विषय नहीं बना हुआ है, बल्कि रिपोर्टों के मुताबिक ये मिसाइल एक साथ 10 से 15 एम आई मतलब multiple independently targetable re entry व्हीकलों को कैरी कर सकता है। और ये मिसाइल कितने संख्या में एवंगार्ड hypersonic ग्लाइड व्हीकल को कैरी कर सकता है, इसका फ़िलहाल कोई जानकारी नहीं है। मतलब एक तो इतना रफ्तार और इतना रेंज में ये मिसाइल आ सकते हैं, ऊपर से इसमें अगर एवंगार्ड जैसे hypersonic ग्लाइड व्हीकल हो तो आप समझ सकते होंगे कि रफ्तार और मैन्यूवरेबिलिटी की वजह से ये मिसाइल अमेरिका का कितना चिंता का कारण बन रहा है। फ़िलहाल दोस्तों एवंगार्ड सिस्टमों के बारे में कोई जानकारी पब्लिकली अवेलेबल नहीं है, लेकिन कुछ रिपोर्टों में बताया जा रहा है कि ये जो एवंगार्ड hypersonic ग्लाइड व्हीकल है, ये करीब करीब Mach 20 से Mach 27 के रफ्तार से ट्रैवल कर सकता है। ऊपर से ये एक काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड ट्रैजेक्टरी या फिर पाथ को फॉलो करता है, जो बेसिकली इंटरसेप्टरों को भ्रमित करने में काफ़ी अधिक हद तक सक्षम है। दोस्तों ओरिजिनली अगर देखा जाए तो ये Sarmat heavyweight intercontinental range ballistic missile को करीबन आज से तीन साल पहले ही कॉम्बैट ड्यूटी में शामिल कर लिया गया था। पर दोस्तों, इसके बाद Ukraine के द्वारा बनाया हुआ कुछ पार्ट्स के कारण Russia को इन मिसाइलों को एक्टिवेट करने में थोड़ा दिक्कत आ रहा था। रिपोर्ट में यह भी जानकारी दिया गया है कि फ़िलहाल Russia इन पार्ट्स को टोटली तब्दील कर चुका है और अपना एक नया मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ भी निर्माण कर चुका है, जहाँ पे मिसाइल के चैसिस और इंजन के भी प्रोडक्शन शुरू हो चुका है। मतलब अब Russia इस मिसाइल को ऑपरेशनल करने के लिए Ukraine के पार्ट्स के ऊपर निर्भरशील नहीं है और शायद इस वजह से ही तीन साल पहले एक्टिव ड्यूटी में लाने के बावजूद Russia के तरफ़ से इन मिसाइलों के कुछ फ़्लाइट टेस्ट को भी रद्द किया गया था। पर हाल ही के कुछ रिपोर्टों में Russian defence minister Sergei Shoigu के बयानों के हवाला देते हुए बताया गया है कि फ़िलहाल इन मिसाइलों के टेस्ट इस साल के अंत तक या फिर ज़्यादा से ज़्यादा अगले साल के शुरुआत तक समाप्त कर लिया जाएगा और फ़िलहाल ये मिसाइल ऑपरेशनली रशियन बेड़े में शामिल हो चुका है। दोस्तों, इन मिसाइलों के जिन वॉरहेड के लेकर बात कहा जा रहा है, उनमें अगर ये मिसाइल 10 वॉरहेड का इस्तेमाल करता है तो कम से कम हर एक वॉरहेड एक टन वज़न का हो सकता है, जबकि अगर इस मिसाइल में छोटे आकार के वॉरहेड का इस्तेमाल किया जाए तो इसमें 16 वॉरहेड को लगाया जा सकता है। और रिपोर्टों में यह भी बताया जा रहा है कि इसमें परमाणु हथियारों को लगाने के अलावा जहाँ पे hypersonic ग्लाइड व्हीकल को लगाया जा सकता है तो वहीं पे काउंटर मेजर्स को भी लगाया जा सकता है। मतलब एक ऐसा वॉरहेड जो दुश्मन के क्षेत्र में गिर के धमाका नहीं करेगा, बल्कि दुश्मन के इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंटों को खराब कर सकता है या दुश्मन के इंटरसेप्टरों को मिसाइलों को डिटेक्ट करने से रोकने का काम करेगा। फ़िलहाल मिसाइल के खासियत और मिसाइल के उपयोगिता को देखा जाए तो माना जा रहा है कि आने वाले 30 से 40 साल तक Russia के परमाणु शक्ति के एक बड़ा केंद्र बिंदु रहेगा और इवन इसे आने वाले समय के Russia के परमाणु शील्ड का भी बड़ा हिस्सा माना जा रहा है। दोस्तों, Sarmat मिसाइलों को डेवलप करने से पहले Russia का बेसिक परमाणु शील्ड का काम कर रहा था S S eighteen Satan intercontinental range ballistic missile. वैसे तो सैटन मिसाइलों को ही Sarmat के द्वारा रिप्लेस किया जाएगा और इस वजह से इन मिसाइलों के डेवलपमेंट का काम साल 2000 में शुरू होने का चर्चा है, लेकिन ऑफिशियल जानकारियों को देखा जाए तो साल 2011 के शुरुआत समय में ही Russia के मिकेयव डिज़ाइन ब्यूरो और एनपीओ मैश को मिसाइल प्रोडक्शन का कॉन्ट्रैक्ट दिया गया, जबकि कहा जाता है कि जुलाई 21 2011 तक ही रशिया के ये दोनों ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा मिसाइल के रिसर्च एंड डेवलपमेंट के काम को संपूर्ण कर लिया गया था, जबकि मिसाइल के पहला प्रोटोटाइप को साल 2015 के अंत तक तैयार कर लिया गया और साल 2017 के दिसंबर महीने में रशिया के द्वारा पहली बार Sarmat missile के साइलो इजेक्शन टेस्ट को किया गया, जिसे लेकर कथित तौर पे कई रिपोर्टों में बताया गया कि असल में ये लॉन्च सिस्टमों के साथ कई खामियों का खुलासा भी किया। मतलब एक तरीके से इसे पार्शियली फेल भी कहा गया, जबकि इसके बाद रशिया के द्वारा साल 2018 के मार्च और मई महीने में लगातार दो Sarmat missile के साइलो बेस्ड लॉन्च टेस्ट को अंजाम दिया गया। रशिया के प्राइमरी इरादों के मुताबिक साल 2018 तक रशिया के बेड़े में इन मिसाइलों को शामिल करना भी था और कम से कम 50 मिसाइलों का ऑर्डर देना था। दोस्तों, फ़िलहाल देखा जाए तो इन मिसाइलों के डेवलपमेंट के ऊपर भी सोवियत यूनियन के विघटन का एक बहुत बड़ा असर पड़ा, क्योंकि जब सोवियत यूनियन टूटा तो रशिया, Ukraine जैसे कई सारे नया देश बना, जिनमें से रशिया को ही सोवियत यूनियन के उत्तराधिकारी के रूप में देखा गया। दोस्तों, Ukraine टूटने की वजह से कई सारे टेक्नोलॉजी भी रशिया के हाथ से निकल गया, जिनमें आर थर्टी सिक्स जैसे intercontinental range ballistic missile की भी टेक्नोलॉजी शामिल था। दोस्तों आर थर्टी सिक्स भी एक heavy liquid intercontinental ballistic missile है, जिसे 586 special design bureau of Dnipropetrovsk के तरफ़ से बनाया गया था और सोवियत यूनियन टूटने के बाद ये Ukraine को मिला। दोस्तों, एक तरीके से देखा जाए तो सोवियत यूनियन टूटने के बाद कई हथियारों के डेवलपमेंट में Ukraine के इन कंपनियों के द्वारा भी भागीदारी निभाया गया। इवन रशिया के कई हथियारों के स्पेयर पार्ट्स और इक्विपमेंटों का सप्लाई भी किया गया। पर 2015 में जब क्राइमिया के क्राइसिस हुआ तो Ukraine के तरफ़ से कई तरीके के समझौते से अपने आप को बाहर निकाल लिया गया और एक तरीके से इसके वजह से रशिया को नए नए चुनौतियों का सामना करना पड़ा। सोवियत यूनियन टूटने के बाद रशिया को भी intercontinental range ballistic missile develop करने का कई सारे रिसर्च सेंटर मिला था, जिनमें मॉस्को में स्थित थर्मल इंजीनियरिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट एक ऐसा वेल नोन इंस्टीट्यूट है जो इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल के इंजन को तो बनाता है, लेकिन ये बेसिकली सॉलिड फ्यूल्ड बेस है। ऐसे में लिक्विड फ्यूल्ड इंजन के टेक्नोलॉजी के लिए रशिया को एक तरफा रूप में Ukraine के ऊपर निर्भर होना ही था। और दोस्तों, अगर ऐसे बड़े आकार के मिसाइल को देखा जाए तो आप लोगों को पता ही होगा कि ऐसे मिसाइल के प्रोडक्शन के लिए एक सिंगल कंपनी के ऊपर या मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी के ऊपर निर्भर कभी नहीं किया जा सकता, क्योंकि ऐसे मिसाइलों को कोई भी प्रोडक्शन फैसिलिटी अकेला नहीं बना सकता। इसमें कई तरीके के मीडियम, लार्ज और स्मॉल एंटरप्राइजेस शामिल रहता है, जिनके द्वारा कई तरीके के या फिर कहे तो हज़ारों की संख्या में पार्ट्स का सप्लाई किया जाता है, जिन्हें एक जगह में असेंबल करना ही इसका प्रमुख उद्देश्य होता है। लेकिन अगर ऐसे पार्ट्स का सप्लाई के ऊपर रोक पड़ जाए और खास करके अगर ये संख्या हज़ारों में हो तो। दोस्तों, माना जाता है कि 2015 के क्राइमिया क्राइसिस के बाद जब Ukraine के द्वारा रशिया से ऐसे समझौतों को तोड़ा गया तो रशिया के मिसाइलों के डेवलपमेंट में इस्तेमाल होने वाले हज़ारों पार्ट्स के सप्लाई भी बंद हो गया, जिसे पुनराय एक बार रशिया के द्वारा फिर से अपने देश में बनाना पड़ा और इसके बाद अब रशिया ऐसे तकनीक और ऐसे फैसिलिटीज़ अपने देश में बना चुका है, जिसके लिए अब किसी अन्य देश के ऊपर और निर्भर करना ना पड़े। पर फ़िलहाल दोस्तों, रशिया के इस मिसाइल को एक तरफ़ जहाँ पे दुनिया में सबसे घातकतम मिसाइल के रूप में देखा जा रहा है और इसके घातकता को लेकर अमेरिका जहाँ पे एक तरफ़ इतना अधिक चिंतित है तो ये अब अमेरिका के लिए एक रहस्य भी बना हुआ है, क्योंकि दोस्तों जब भी अमेरिका के कोई प्रतिद्वंदी देश या फिर दुश्मन देश किसी हथियार का डेवलपमेंट करता है तो डायरेक्टली हो या फिर इनडायरेक्टली हो, अमेरिका उसे रोकने का प्रयास करता है और अगर नहीं रोक पाता है तो एटलीस्ट उसके जानकारी को हासिल करने का प्रयास करता है। अमेरिका और रशिया के मामले में ये प्रयास ज़्यादा सफल नहीं होता है, लेकिन अब तक अमेरिका रशिया के ऐसे मिसाइलों के लॉन्च और टेस्ट रिलेटेड डेटा को कैसे न कैसे हासिल कर लेता था। इस बार अमेरिका के लिए ये इतना मुश्किल बन चुका है कि अमेरिका को अब तक ये भी नहीं पता कि रशिया के द्वारा सच में इन मिसाइलों का टेस्ट किया गया है कि नहीं। अमेरिका ये भी नहीं पता लगा पाया कि रशिया अगर इन मिसाइलों का टेस्ट किया है तो कहाँ से किया है, और अगर टेस्ट हुआ है तो इसके जो लॉन्च का टारगेट था, मतलब इन मिसाइल के जो ट्रेजेक्टरी था वो कहाँ गिरा। दोस्तों माना जा रहा है कि रशिया इन मिसाइलों को इतना खुफिया रखा है कि अब तक अमेरिका को मिसाइल रिलेटेड कोई भी डेटा मिलना संभव नहीं हो पाया और ना ही अमेरिका के पास इतना डेटा है कि हवा में उड़ने वाले मिसाइलों में अमेरिका ये फ़र्क कर पाए कि कौन सा Sarmat missile है और कौन सा Sarmat missile नहीं है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।